आज देख रहे हैं आज जलकी धारा काफी कम हो चुकी है देख रहे हैं ऐसे हर्की पैड़े में जलकी धारा कितनी है वह हम आपको अभी हर्की पैड़े जाके दिखाएंगे ऐसे तो हर्की पैड़े में जल प्रयाबत है जहां प्याविश्णान कर सकते हैं और अब देख रह सुबा के आठ बजे देखने को मिर रहे हैं हाई दोस्तों हरर गंगे नमामी गंगे अभी हम सुबा के आठ बजे गंगा घाट पे आ चुके हैं और सुबा सुबा काफी टेज वर्फिली हावाया चल रही है बैठे हुए है जो कि मुंदन की विधी कराते हैं जलकी धार कम होती कावसाय लोग यहां पर सुना चारी सिक्के निकालने के लिए आते हैं देख रहे हैं यहां से आप देखेंगे मामंसा देवी की टेंपल की सुंदर द्रिशया जो की काफी अदूर नजारे आपको आज देखने को मिर रहे होंगे उपर आश्मान मंग की बैरिजल की धारा और मामंसा देवी की टेंपल ट्रैक पे आप देखेंगे काफी सारे से दालूरे जो चोकी सुबह सुबह ही यात्रा शुरू कर दी हैं और वैसे ही आपको दिखाई देगा ट्रॉली का द्रिश्या ट्रॉली में भी कावसाय लोग आजा रहे हैं इस वीडियो में आपको हरिद्वार यात्रा की संपून चनगारी मिलने वाली है काम सार लोग कमेंट आ रहा था कि हरिद्वार यात्रा में किन-किन बातों का ध्यार रखें तो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप हरिद्वार यात्रा में किन-किन बातों का ध्यार रखे जो घाट है यह है गव घाट का दूसरा हिस्सा और अभी हम चलेंगे तरकी फेड़ी जो की यहां से लगभग 400 मीटर दूर है जिक रहे हैं हावा कि इतनी तेज है और यह वाली ब्रीज हाथी वाला ब्रीज और सुबह के समय हाथी वाले ब्रीज में सं दस रुपया का तीन आपको मिल जाएगा अगर आप फ़र से ब्रागरिंग करेंगे और जादा मिल सकता है इधार से हमारी यातरा सुरू हुए थी हम यहां से यातरा किये थे और निसूल करन बसे रहा है कि मल महिलाओं के लिए यहां पर लेड़ बात नहीं है कि वर आप इ देख रहे हैं सुबस्बसंद आलू के संख्य जो की गंगा घाटों में प्रेवियस कर रही है हावा ते चर रही है और साथ में भीड़ भी आप देख रहे हैं यह है पंडि दिन द्यार उपद्धा की पार्किंग विद्री है और यहां से यह है उशगाट यहां प्याश्टी विश्र मुंडन की विद्री किया जाता है मुझे बजार से ओके जाएंगे इस मार्गर की और आप यहां से आप दो घाटों का तो जिससे दिखेंगे मार्गंगर की पहरी जाल की लहारा और इधार है शिव घाट और इधार है सुभाज घाट यहां पूरे देख रहे हैं अब आपको पूरे हफदे भीड देखने को मिलेगा और खास तब टो अब रौ पर को कानफी जादा फिर देखने को मिलेगा बिघाटों में फिर काफी जादा होगा और आपको रूंगी बुटिंग्द पहले कराकिया रही होगी और दर्श बजे के बाद सामको चार बजे तक आपको उ पर जबे देक और यहां पर लोग आ जा रहे हैं और सबसे अच्छा घाट अगर च्छाओं के दृष्टी से देखा जाए तो यह है यहां पर आप आराम से बैड़ के कुछ दिर विश्राम कर सकते हैं चलते हैं यहां से हर्की पैड़ी लगवक्त तीन सो मीटर दूर है जिए हैं यहां पर आपको है थर से ज्यादव भीड़ और चेंजन गुरूम भी आपको देखें को मिल जाएंगे काभे यहां पे बनें होए हैं जैसे कि आप उप्राइद कर सकते हैं यह होटल रमसाना जो के घाट के ऊपर ही है यह आप देख रहे हैं सफाई अभी हो रहा है हाँ पर चेंजिंग रूम सुभाज घाट पर यह है इस अभाज घाट में अगर आप कहें तो वर्ट कवरिक्ष जो ही काभी पुराना वर्ट कवरिक्षा है देख रहे हैं आप जल की धारा आज कम हो चुकी है गहरे जल में जाकर श्ना ना करें लेकिन आज जल की धारा गम है तो रिक्स तो तो नहीं है लेकिन जल की धारा जबी भी बढ़ जाती है इसके वजह से लिक्कत हो सकती है है यहां पर आपको होटल रमसाला है पूरी नई घाट के जो किनारे से लेकर पूरा सुभाज घाट में आपको देखने को मिलेगा एक किनारे दूसर किनारे तक अब आज देख रहे हैं और जल की धार यहां पे काफे रुकी हुवी से आज लग रही है हर्की पैड़ी में भीर काफी ज्यादा होता है ऐसे दुल की धारों को रोकत रही जाता है जब भीर ज्यादा हो और अभी देखते हैं हर्की पैड़ी में क्या सिश्वेशन क्या द्रिश्या देखने को मिल रहा है कि यहां पर नखी पेड़े में जल प्रयापत है जहां प्याविश्णान कर सकते हैं और भीड़ आप देख रहे हैं पूरे घाटों पर देखने को मिलेगा कि यहां पर देख रहे हैं काफी टेज हावा चल रही है कि सुबह सुबह और अगर हम इधर के बाद बता है तो आप देख रहे हैं सुरे किन्ने काफी तेज है और जैसे कि हम आपको पहली बता दिया है कि आपको दस से चार के बीच आप काफी तेज दूप का सामना यहां पर करना पड़ेगा भीड़ आप देख रहे हैं गहां खाटों पर यह है नई घाट कितनी जदा भीड़ हो रखा है आप देख रहे हैं यहां पर अस्तिविशन मुन्दन की विदी कराते हैं और सबसे प्रमुग घाट हरकी पैड़ी यह है जहां पर आप देख रहे हैं कि इतनी जादा भीड़ लोगों का है वहां पर इसनान कर रहे हैं पूजा की वीड़ संपन कर आ रहे हैं नई घाट का दूसरा की नारा आप देखी रहे हैं कितना जादा यहां पर भीड़ालों देखाई दे रहे है चलते हैं हर्की पैडी जो कि यहां से लगबक सो मिटर के दूरी पे हैं यहां पर जल्की धारा सही है देख रहे हैं सुभाद गाड में जल्की धारा काफी कम थी यहां पर जल्की धारा आपको काफी सेज देखने को मिलता है यहां पर जगा सकरा है और की पैड़ी में भी जल्की धारा काफी कम महसस हो रही है देख रहे हैं सुन्दर दृष्या हमें यहां पर थे यहां से आपको त्री से दिखा रहे थे चार ओर गदरिस से दिखने को मिल रहा है है भीर तो आपको पूरे घाटों में और पूरे हफ्ता दिखने को मिलेगा गूंद की बूकिंग कि हरके पेड़े के आस्वार रूम सबसे पहले बूक होते हैं जो पहले आएगा वो पहले पाएगा इस तरह का जो रूल है वो होता है और कम साय लोग ऑनलेन बूकिंग राक आते हैं तो आपकी जरूर द्यान रखें उम्मीर ही वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगे तो लाइक से जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में हायर केंगे नमामी केंगे